आपको एक असे देश के बारे में रोचक जैनकारी देने जा रहे हैं जो वाकई में बहुत रोचक है यदिन मानिये वाकई बहुत रोचक इस country ने सब सहरन आफरिका देशों में सबसे पहले आज़ादी हासल के जहां साथे इस देश के लोगों को सबसे ज्यादा चमकीले कपड़े पहनने की आदत है यहां की coffee दुनिया की the best coffee मानी जाते है यहां के लोग सबसे बिंदास माने जाते है सौ मुश्किल है इस देश के पास लेकिन यहां के लोगों को एक ही बज़ा चाहिए होता है मुस्कुराने के लिए दोस्तों आज़म आपको जिस देश के बारे में एक से बढ़कर एक रोचक जानकारियां देने वाले हैं उस देश ने एक लड़ाई 77 सालों तक लड़ी है इसी देश में दुनिया का सबसे बड़ा मैनमेड लीक पे है जियां दोस्तों आज़म आपको आफरिका की शान घाना देश के बारे में बहुत सारे इंफोर्मेशन देने जा रहे हैं बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को अन तक जरूर देखेगा साथी दोस्तों उमीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को लाइक के तौर पे खूब प्यार भी देंगे दोस्तों सब सब पहले हम आपको बता दें कि इस देश का ओफिशिल नाम है रिपब्लिक ओफ घाना देश का बॉर्डर बुर्कीना फासो, टोगो और कोटिडिल वोट से मिलता है देश के कुलाबादी है तीन करोड के आसपास हुई population density की बात करें तो यहाँ पर आपको 137 लोग पर स्क्वार किलोमेटर मिल जाएंगे घाना देश के पैस को मिलाकर 27,540 स्क्वार किलोमेटर की जगा है इस देश में 58 प्रतिशत लोग शहरों में रहते हैं तो 42 प्रतिशत गाओं में देश की राजधानी शहर है अक्कारा जो यहाँ का सबसे बड़ा शहर बे है दोस्तों घाना देश का भी इतिहास बहुत ही पुराना है इस देश ने भी बहुत उतार चड़ाव देखे हैं गुलामे का बोज भी इस देश ने देखा है यहाँ पर भी यूरोप के लोटोरों ने बहुत दबाही मचाई थी लेकिन सारे दुखों को पार करते हुए इस देश ने एक एक करके सब ही मोर्चों पे जीत हासल कर ले आज यह देश आजाद है और आफरिका का सबसे स्पेशल देश है दोस्तों आपको बता देएं कि पहली बार इस देश को पुर्तगाली व्यापारियों ने ढूंड कर निकाला था कहते हैं कि वो समय था 1470 का उसी समय जब पुर्तगाली व्यापारियों ने समुद्र के रास्ते अलग-अलग देशों के खोज के तो उनमें से एक निकला घाना और इसके बाद उन्होंने यहाँ पर अपना व्यापार बढ़ाना शुरू कर दिया विल दोस्तों आपको बता दूँ कि घाना देश ने 6 मार्च 1957 को अंग्रीजों से आजादे हासल के उसके बाद से इस देश ने पीछे मुड़कर कभी नहीं देखा कहते हैं कि इस कंट्रे ने कभी भी किसी पर हमला नहीं किया फ्रिंज घाना वेस्ट आफरिका में सुटेंतरता हासल करने वाला पहला देश था उसके बाद ही वेस्ट आफरिका के बाकी देशों को आजादे मिले दोस्तों जब भी बैथ होती है आफरिका के देशों की तो कई लोगों को लगता है कि ये तो बहुत ही गरीब होंगे लेकिन रियालिटी ये नहीं है असल में दोस्तों घाना बहुत अमीर देश तो नहीं है लेकिन ये बाद भी सच है कि घाना बहुत गरीब देश भी नहीं है कहते हैं कि इस देश ने पिछले 20 सैलों में डिवलप्मेंट का बहुत सारा काम किया है दोस्तों अगर आपको दुनिया की बेस्ट कॉफी पीनी है तो उसके लिए हो सकता है कि आपको घाना जाना पड़े आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया में इससे बेटर कॉफी और कहीं नहीं मिलते कहते हैं कि घाना की कॉफी की पूरी दुनिया फैन है तबी तो कहा जाता है कि घाना की कॉफी पीने वाले स्टेस्ट को कभी नहीं भूल सकते है दोस्तों कि आपको पता है कि घाना का मतलब क्या होता है हर देश के नाम का कुछ ना कुछ मतलब होता है आपको बता दूं कि घाना का मतलब होता है warrior king क्यते हैं कि यहां का हर इनसान अपने देश के लिए warrior होता है यही वजाए कि इस देश को warrior king कहा जाता है दोस्तों घाना देश का एक नियम ऐसा है जो हो सकते आपको shock कर दे क्याते हैं कि अगर यहांपर कोई भी लड़की विदवा हो जाती है तो ऐसे नों उमीद की जाती है कि वो अपने पती के छोटे भाई से शादी कर ले यहांगे लोगों की सोच यह है कि कि किसी भी विदवा महीला को किसी भी हाल में अकेली ना रहने दिया जाए नहीं तो हो सकता है कि वो अकेलेपन का शिकार हो जाए और कुछ ऐसा वैसा कदम उठा ले हलंकि दोस्तों अच्छी बात ये है कि क्या दुबाराश शादी करनी है या नहीं ये टोटली लड़की के उपर डिपेंड करता है विल दोस्तों आपको बता दूँ कि इस देश के लोगों के बीच में कलरफुल कपड़े पहनना बहुत पॉपिलर है कहते हैं कि यहां के लोग लाल पीले कपड़े बहुत अच्छे से और शौक से पहनते हैं यहां के लोगों का मानना है कि जब आप कलरफुल कपड़े पहनते हैं तो आपके साथ अच्छा ही होता है आप हमेशा जवान फील करते हैं तो भी अपने जनरली देखा होगा कि आपके लोग चाहे कितनी भी गर्मी क्यों ना हो बहुती चमकीले कपड़े पहनते हैं क्या आपको पता है कि 19th सेंचरी में घाना को गोल्ड कोस्ट के नाम से भी जाना जाता था उदारन के तौर पे 1957 से पहले अंकोबरा और वोल्टे नदियों के किनारे की गई सोने की खोज और बहुतायत में सोने की उपलब्धता के कारण इस देश को गोल्ड कोस्ट के रूप नहीं किया जी हाँ दो हिस्सों में बढ़ चुका था यह देश एक पड़े लिखे घाना के बसंदे तो दूसरी और अनपढ़ लोग लेकिन दोस्तों जब सेकेंड वर्ड वर्ड की बारी आई तो सब एक हो गए और सबने मिलकर अंग्रेजों को देश से निकाल फेका लेक इसकी शुरुआत 1823 से लेकर 1900 तक चली थे आ जाता है कि जब यहां के लोगों ने ठान लिया था कि चाहे जो होगा लेकिन यह लड़ाई से पीछे नहीं हटेंगे तो ऐसे में इनहीं ये येवरोपियन ताकतों को ख़देड कर बाहर करने से कोई नहीं रोक पाया दोस्तों जब आप घाना देश के बारे में स्टडी करते हैं तो आपको पता चलता है कि यहां के लोगों की ये मेंटालिटी होती है कि खुद के लिए तो दुनिया में हर कोई ही जी रहा है लेकिन दूसरों के लिए जीने वाले ही सबसे स्पेशल होते हैं यहां की सोच यह है कि चाहे आप खुद कितना भी कष्ट क्यों न जेल लेकिन आप से किसी को कष्ट न हो ये है घाना के लोगों की सोच विल दोस्तों एक और बैद जो घाना के लोगों के बारे में कही जाती है वो ये है कि अगर आपने उनका ट्रस्ट चीत लिया तो वो यारों के यार साबित होते हैं जेहां आपके लिए वो जान तक दे देंगे लेकिन अगर उन्हें ये पता चल गया कि आप उनका इस्तेमाल कर रहे थे तो फिर वो आपको छोड़ते भी नहीं है फिर आपको घाना वासी दिन में ही तारे दिखा देते हैं तो दोस्तों इनके साथ कभी दोस्ते में जेहां पर सरसट प्रतेशत लोग ऐसे हैं जो कि इंग्लिश बोलते या लिखते हैं यही बजाए कि इस देश में जब बाहर से कोई आदा है तो उसे किसी भी तरह की कोई परिशानी नहीं होती बातचीत करने में दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि इ दोस्तों कहते हैं कि यहां पे हर छोटी से छोटी बात को यह सेलिबरेट करते हैं घाना के लोगों के बीच में पढ़ाई लिखाई को लेकर अब जागरुकता आ गई है यहां कि लिट्रसी लिविल्स में पहले से कहीं ज्यादा इंप्रूब्मेंट देखे गई है इस समय इस देश में 100 में से 77 लोग पढ़े लिखे हैं हलंकि यहां कि गवर्णमेंट इस आंकड़े को 30 से उपर लेकर जाने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं दोस्तों आपको पता दूँ कि घाना देश में सबसे पॉपिलर गेम है फुटबॉल केते हैं कि यहां के बच्चे कि एक हैसे यानि कि साउथ घाना में रहने वाले लोग ज्यादा तर अमीर होते हैं वहीं दोस्तों अगर बात की जाए नौर्थ घाना के तो यहां के लोग गरीब होते हैं इस तरह इस देश की दो अलग अलग तस्वीर आपको देखने को मिल जाएगी दोस्तों घाना जीजें एक स्पोर्ट की जाती हैं दोस्तों आपको बतातूं कि इस देश के लोग नाचरली ही स्पोर्ट्स में बहुत अच्छे होते हैं हम आपको एक ऐसे इंसान से मिलवाने जा रहे हैं जो कि काफी उनीक है इनका नाम है फ्रेडी अडवोई और यह घाना के रहने वाल प्रक्रिति को आज भी अपने में समेटे हुए हैं उधारन के तौर पिये जहन जातियां प्राचीन नाच गाना प्राचीन रस्मरिवाज और प्राचीन रहनसेहन को आज भी जिन्धा रख्या हुए हैं कि यहां के लोग अपने देश की किसीबी सभेता को अपने से अलग नहीं होने देते हैं। वागई में ये बाद बाके के देशों को भी घाना से सीखने की जर्रत है। दोस्तों घाना की लोगों के बारे में कहा जाता है कि ये बहुत ही हार्ड वोकिंग होते हैं। कम उसे कम एक दिन में 9-10 गंटे काम करते हैं। अन्गे जो अपने खेतों में काम करते हैं, वो अकेले ही सब कुछ मैनेज कर लेते हैं. इनफार्ट घाना की ओरतों के बारे में कहा जाता है, कि ये अपने पती के साथ कंधे से कंधा मिला कर चलती हैं. दोस्तों, एक चीज जो इस देश में बहुत गलत है, वो ये है कि यहां भी इस देश में इतनी बड़ी बिमारी की तरह फैल गया है, कि यहां पर एक ही इंसान कई बार शादी कर लेता है, इस सोच के साथ कि बार बार वो दहेच लेता रहेगा. आज भी ये प्रथा यहां पर खुले आम चल रही है. विल दोस्तों आपको ये भी बतानूं कि घाना देश में विद्वा हो गई औरतों के लिए एक अलग ही नियम है. यहां पर लड़की जो विद्वा हो जाती है, वो एक साल तक ब्लैक कपड़ा ही पहनती है. इस कपड़े का नाम है आजाता है कि इस कपड़े को पहन कर लड़की आपने आपको किसी भी गलत चाय से बचा सकती है. यह बात तो आप जान ही गए हैं कि घाना देश में ज्यादा तर लोग किसान है. तब दोस्तों आपको जानकर खुशी होगी कि जब इस देश में फसलों के कटाई होती है. तो यहाँ पर उचसब जैसा महाल होता है. यह पर जब फसल के कटाई होती है तो मानू कि यहाँ का नजारा ही अलग होता है. यहाँ पर फुल-ओन सेलिब्रेशन होता है. दोस्तों क्या आपने लेक वोल्टा के बारे में सुना है? अगर नहीं तो आपको बता दें कि यह है दुनिया का सबसे बड़ा मानव निर्मित जील. यह बहुत ही दर्शनिये लोकेशन है. कुल मिलाकर आपको बता दूं कि लेक वोल्टा कुल 6 रुफल के 3.6 प्रतिशत हिस्से में बनाई गई थी जब भी आप इस देश की आत्रा पर जाएं तो इस लेक का नजारा जरूर देखें. सच में यहां के नजारे बहुत खुबसूरत हैं. यह आपका मन मूह लेंगे. बिल दूस्तों आपको यह भी बता दूं कि घाना के ककूम नाशनल रेन फॉरेस्ट वन में 6.6 से अधिक तितलियों की प्रजातिया पाई जाती हैं. तितली की खुबसूरती देखने के लिए यह कमाल की जगा है. बसे आपको बता दूं कि यह देश वाकई में बहुत ही स् अन्य धर्म को मानने वाले हैं। यहां के करीब 71 प्रतेशत लोग क्रिस्चिन्स, 18 प्रतेशत मुस्लिम और बाकी अन्य धर्म को मानने वाले लोग हैं। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजे और अगर फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलोज जरूर कीजेगा फिलाल मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाए और टेक केर